Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टार्ट करेंगे Exercise 7.9 का। क्या कहता है, ये जो क्वेश्चन है डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पे अब तक जो क्वेश्चन आए थे ये फॉर्म नहीं थी, ये कौन सी फॉर्म आ गई, हमने पहले भी पढ़ा है एक्सरसाइज में, पैरामीट्रिक फॉर्म आ गई है ये। अब पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होती है, देखो यहाँ पे जैसे कि ये पहले क्या होता था कि x और y का रिलेशन डायरेक्ट होता था। मान लिया y इज इक्वल टू हमने differentiate करना था x स्क्वायर को या कुछ भी आ जाए अपने पास, ठीक है, तो y और x का क्या था, डायरेक्ट रिलेशन था, ठीक है। आप differentiate करते थे इसको x के रिस्पेक्ट में तो लिखता था dy by d x is equal to two x हो जाता था। लेकिन यहां क्या है, पैरामीट्रिक फॉर्म में x और y, x जैसे अपने को यहीं पे a cos t दिया है और यहां पे y is equal to b sin t दिया है, ठीक है। X और y जो है वो डायरेक्ट रिलेशन में नहीं है, उनका इंटरमीडिएटर जो है वो कौन है, t है। यही है पैरामीटर का काम। ये कौन कर रहा है इसमें पैरामीटर का काम, t कर रहा है। किसी में p करेगा, किसी में थीटा करेगा, ठीक है भाई। तो इनका डायरेक्ट रिलेशन नहीं है x और y का, इनका रिलेशन कौन करवाएगा, t करवाएगा, ठीक है। तो ऐसी फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, पैरामीट्रिक फॉर्म। जो तो यहां पे जो x, यहां वेरिएबल क्या है, x जो वेरिएबल है उसको एक x और y वेरिएबल को कौन कनेक्ट करवा रहा है भाई, रिलेशन कौन करवा रहा है x और y वेरिएबल का, एक कॉमन वेरिएबल जो कि क्या है, t है, कॉमन वेरिएबल t है, वो उसको लिंक करवा रहा है, रिलेशन बना रहा है उनमें। ऐसे फंक्शन को क्या बोलेंगे हम, पैरामीट्रिक फॉर्म बोलेंगे, ठीक है। ऐसी फॉर्म को क्या बोलेंगे, पैरामीट्रिक फॉर्म, पैरामीट्रिक फंक्शन। अब <clears throat> ये देखो, ये पैरामीट्रिक फॉर्म है। अब यहां पे हम करेंगे इसको differentiate, हमने फाइनली फाइंड आउट करना है d square y upon d x square, ठीक है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, पहले इसको हम फाइंड आउट करेंगे यहां से d x by d t. देखो हमने पहले भी किए हैं ये question, x is equal to a cos t है भाई, इसको differentiate कर लें आप किसके रिस्पेक्ट में, t के रिस्पेक्ट में, differentiate with respect to t। हमने जो कॉमन, कॉमन वेरिएबल जो है, कॉमन वेरिएबल पैरामीटर जो है उसके रिस्पेक्ट में differentiate करना है, या थीटा और थीटा होते तो थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate करते, ठीक है। और फिर फाइनली हम पहले निकालेंगे dy by D x, उसके बाद निकालेंगे d square y upon d x square. यहां से देखें तो ये बन जाएगा d x by d t is equal to a as it is रहेगा और कोस टी का क्या हो जाएगा, माइनस साइन टी। तो मैं यहां लिख देता हूं इनटू में माइनस साइन टी, तो ये क्या आ गया अपना, यहां से आ गया माइनस ए साइन टी, ये आ गया d x by d t. अब y को ले लें भैया आप, y इज इक्वल टू क्या है, b sin t, तो differentiate करें with respect to t, t के रिस्पेक्ट में differentiate करो तो क्या होगा, dy by d t is equal to b sine t का क्या हो जाएगा, कोस टी हो गया। अब हम पहले तो ये निकालने से पहले तो हमें dy by d x ही चाहिए, तो dy by d x कैसे निकलेगा ये हम पहले भी बता चुके हैं आपको। <clears throat> स्टार्टिंग से चैप्टर शुरू करें भाई, हम बार बार बोलते हैं dy by d x क्या होगा, dy by d x आएगा जब हम dy by d t को डिवाइड कर दें dx by dt से, dt से dt हट जाएगा तो dy by d x ही आ जाएगा ना, हटाना नहीं है, काट के नहीं दिखाना है आपको। अब यहां वैल्यू रख दें dy by dt की, तो ये आई अपने पास b cos t, ठीक है, इसके अपॉन में dx by dt की माइनस ए साइन t, तो हम इसको लिख सकते हैं, ये क्या आ गया minus b by a cot t, ये आ गया भाई, क्या आ गया minus b by a cot t. अब हमने फाइंड आउट करना है d square y upon d x square. अब ये देखो कैसे आएगा, अगर हम इसकी बात करें तो ये कैसे आएगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं भाई, d by d x of किसका करना है हमने, dy by d x का, ठीक है। dy by d x जो आया है उसका दोबारा differentiation करना है किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। लेकिन अब यहां पे एक बात अगर हम देखें तो है क्या यहाँ पे एक्चुअल में जो वेरिएबल है वो t है, क्या है, t है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, देखो अगर मैं यहां इसकी बात करूं तो d by D x और ये dy by D x है भाई अपने पास, किसके रिस्पेक्ट में करना है हमने, t के रिस्पेक्ट में करना है ना। तो यहां पे अगर मैं dy by D x की वैल्यू यहां रख दूं, आप एक बात देखें तो हम करने को ये भी स्टेप कर सकते हैं, ठीक है। ये मैं और आपको समझाने के लिए बता रहा हूं कि t के रिस्पेक्ट में अगर मैं यहाँ dt और यहाँ भी dt कर लूं तो कुछ फर्क पड़ेगा इस पे, बात तो वही रहेगी, है ना। अब ये सब मल्टीप्लाई मीन को एडजस्ट अगर इसको यहाँ और इसको यहाँ कर दूं तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि d square y upon d x square की अगर मैं बात कर लूं तो ये क्या हो जाएगा अपना d बाई, देखो इसको इससे रिप्लेस कर रहे हैं dt से, ये इधर ले आए ये उधर, तो dt और यहां रहने दो dy by D x को यहां की यहां रहने दो, और यहां dt जो है इसको ऊपर वाले को यहीं रहने दो, और जो ये dx है इसको यहां ले आओ, यानी कि इन दोनों को हमने चेंज किया है, एक इसको और एक इसको, ठीक है। अब आप वैल्यू रख दें d by d t of क्या हो जाएगा dy by D x की, क्या है अपना dy by D x, ये minus b by a cot t और into d t by d x, d t by d x को अभी रहने दो, यहीं रख लेते हैं ऐसा कैसा। अब हम बात करें तो इसको टी के रिस्पेक्ट में हमने differentiate करना है, तो माइनस बी बाई ए तो कांस्टेंट है, इसको बाहर लिख लें आप, ठीक है, कांस्टेंट है तो जीरो नहीं होगा यहाँ क्योंकि इनटू में है ये, ठीक है, अगर बीच में प्लस या माइनस होता तो इसका जीरो हो जाता टी के रिस्पेक्ट में। अब कोट टी का differentiation की बात करें तो क्या आएगा, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर टी, और टी का टी के रिस्पेक्ट में ही हो रहा है अब, क्योंकि डी टी की फॉर्म में हमने ये बना लिया ना, तो वन होगा वो, तो लिखने की जरूरत नहीं है। अब बात करें यहाँ की तो d t by d x है। अब एक बात देखो, जो आपकी हर क्वेश्चन में ये बात रहेगी, यहाँ रहेगा d t by d x या d theta by d x, जो भी वेरिएबल रहेगा अपॉन डी एक्स रहेगा। तो आपने क्या करना है, ये वैल्यू आपने जरूर निकाल रखी है, देखो ये रही, अगर हम बात करें तो आपके पास वैल्यू किसकी है, d x by d t की, लेकिन इसने वैल्यू किसकी चाहिए, d t by d x की। तो ये जो वैल्यू आई है उसको पलट के हमने लिख देना है, तो ये d t by d x की वैल्यू बन जाएगी, यानी कि इसके नीचे कुछ भी नहीं तो वन है ना, तो ये one upon minus a sine t लिख देते हैं हम इसको। क्लियर है भाई, ठीक है। अब ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, लेकिन ये फिर भी माइनस ही रहेगा, ये तो बच गया। तो d square y upon d x square जो है वो क्या हो जाएगा अपना, minus b upon a square, b upon a square, और ये साइन टी जो है ऊपर जाके कोसेक टी होगा, कोसिकेंट बोल ले कोसेक बोल ले टी होगा, स्क्वायर यहाँ ऑलरेडी है, ये कोसिकेंट टी यहाँ से आ जाएगा तो कितनी बन जाएगी, कोसिकेंट की क्यूब बन जाएगी टी। यही क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा। यही तो हमने फाइंड आउट करना था, d square y upon d x square, ठीक है। देखिए अगर आप ये तो मैंने बहुत ज्यादा समझाने के लिए आपको बताया, अगर आप बीच में ये स्टेप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज हमने ये किया, आप डायरेक्ट भी ऐसे लिख कर सकते थे। देखो यहां से d square y upon d x square लिखते is equal to d by d x of किसका करना है हमने, d y by d x का। तो d y by d x की वैल्यू हम रखते, ये d y by d x क्या है भाई अपना, ये आ गया था minus b by a cot t, cot t. अब हम इसको differentiate करना है, ठीक है, तो differentiate करना है, जैसे हमने y को differentiate किया था, ध्यान करें जब y को, y स्क्वायर को differentiate किया या y को किया, और हम किसके रिस्पेक्ट में किया, मान लो यहाँ पे आपने यहाँ पे इज इक्वल टू एक्स है, ठीक है, और हमने इसको x के रिस्पेक्ट में differentiate करना है, इसको किसके रिस्पेक्ट में differentiate करना है, x के में। तो पहले पावर का किया टू वाई लिखा, फिर y का x के रिस्पेक्ट में dy by D x लिखेंगे is equal to one, x का x के रिस्पेक्ट में इधर क्या बनेगा वन। तो y क्या किसका काम कर रहा था, वेरिएबल का, इसलिए हमने इसका differentiation ऐसे किया। सेम बात यहाँ पे सोचेंगे, अगर आप ये नहीं करते हैं तो आप सेम बात सोचे, देखो यहाँ minus b by a side में लगा ले, अब कोट टी का करेंगे तो पहले कोट का करेंगे, ये टी जो है ना वेरिएबल है, यहाँ कांस्टेंट नहीं है कि आप बोलेंगे इसका तो जीरो होगा एक्स के रिस्पेक्ट में। तो कोट टी का ये क्या हो जाएगा, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर टी। फिर करेंगे, ये तो कोट का हुआ, फिर करेंगे टी का differentiation. तो टी का करेंगे, जैसे हम इसका y का करते हैं तो dy by D x लिखते हैं ना, ऐसे t का करेंगे तो आप क्या लिखेंगे, dt बाई एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, dx। भाई ये तो कोट का लिखा है आपने, और फिर t का करेंगे तो dt बाई डी एक्स लिखेंगे। अब ये बात देखो, ये जो है dt बाई डी एक्स, इसकी वैल्यू हमने यहां से रख देनी है, ये तो ये रख रखी देखो हमने, ये स्टेप जो है, ये वाला स्टेप, ये यही तो बन गया भाई, यहाँ पे ये यहां तक आ गया, और इसकी वैल्यू आपने dt बाई डी एक्स की यहाँ वैल्यू दे देनी है बस, यहां से उठा के, ये क्लियर है, ये वैल्यू आप दे देंगे और ये फाइंड आउट कर लेंगे। तो आप एक ये मेथड भी है, आप ये भी अपना सकते हैं, अगर आप ये ना करना चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई, ये था आपका फर्स्ट पार्ट, आप नोट कर लेंगे। सेकंड पार्ट देखिए भाई, d square y upon d x square निकालना है, एक्स ये दिया है, ए कोस क्यूब थीटा और वाई की value a sine cube theta दिया है, पैरामीट्रिक फॉर्म है, यहाँ पैरामीटर का काम कौन कर रहा है, थीटा। ठीक है, तो x is equal to a cos cube theta लेके चलेंगे हम, इसको थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate करेंगे, differentiate with respect to theta, theta तो dx by d theta is equal to, यहां पे क्या हो जाएगा, a का a रहेगा, यहां पहले पावर का करेंगे तो क्या लिखेंगे, थ्री कोस और यहां बन जाएगा स्क्वायर थीटा। ये तो हुआ भाई, देखो एक कम कर दी ना पावर में, ये तो पावर का किया है हमने, अब कोस थीटा का और लिखें तो क्या लिखेंगे, माइनस साइन थीटा। तो ये वैल्यू क्या आ गई, थ्री माइनस का, यहां लिखें आप minus three a sine theta cos square theta into sine theta, ये वैल्यू आ गई। अब करें हम y इज इक्वल टू क्या है अपना a साइन क्यूब थीटा का differentiation. तो करें भाई differentiation थीटा के रिस्पेक्ट में, तो क्या हो जाएगा, dy by d theta is equal to a, पहले पावर का तो थ्री साइन स्क्वायर बन जाएगा, यहाँ एक कम करके लिखेंगे, फिर साइन थीटा का, साइन थीटा का differentiation कोस थीटा हो गया, तो ये हो गया three a sine square theta into cos theta. अब हमें तो वैल्यू चाहिए dy by D x की, है ना, dy by D x की। पहले तो dy by D x ही निकालेंगे, बाद में निकलेगा ये तो। तो dy by D x कब आएगा, जब dy by d theta को हम डिवाइड कर देंगे dx by d theta से, तो वैल्यू दें भाई dy by d theta की क्या है, three a sine square theta into cos theta. इसके अपोन में dx by d theta की वैल्यू क्या है अपने पास, ये minus three a cos square theta into sine theta, रख दी वैल्यू, क्लियर। अब आगे देखो, यहाँ पे थ्री ए से थ्री ए कट जाएगा और यहाँ क्या है, साइन का साइन थीटा है और यहाँ स्क्वायर है, एक कट जाएगी भाई।
यहाँ कोस से एक कोस कट जाएगा, नीचे कोस बच गया, यानी यहाँ क्या बचा अपना, अगर बात कर लें तो dy by D x की वैल्यू जो है वो क्या आ गई, ऊपर से साइन बच गया, नीचे से माइनस का कोस, तो माइनस का टेन थीटा आ गया यहाँ से, ठीक है। अब हम फाइंड आउट करते हैं क्या, d square y upon d x square, तो क्या होगा ये d by d x of किसका differentiation x के रिस्पेक्ट में, dy by D x का, इसको यही तो लिखते हैं हम। dy by D x की वैल्यू क्या है, ये आई, तो हम लिखेंगे d by d x of value क्या, minus tan theta, d y by d x क्या है, माइनस टेन थीटा। अब यहाँ पे आपने वैसे ही सोचना है जैसे हम y का differentiation करते हैं, y एक वेरिएबल होता है ना, जैसे y स्क्वायर होता है तो पहले टू वाई लिखते हैं, फिर y का dy by D x करते हैं x के रिस्पेक्ट में। तो वैसे ही आपने थीटा को सोचना है, या थीटा वेरिएबल का काम कर रहा है, ये ना समझे कि ये वेरिएबल इसका तो जीरो हो जाएगा x के रिस्पेक्ट में, ठीक है भाई। तो इसको क्या करेंगे, माइनस टेन थीटा है तो माइनस टेन का करें, ये टेन थीटा का क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर थीटा। ये तो क्या टेन टेन का, हमने किसका किया, टेन का। अब थीटा का differentiation जब आप करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो ये लिखा जाएगा d theta upon d x, theta का differentiation किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में, d by d x of theta, ठीक है। अब हमने इसकी वैल्यू दे देनी है, ये वैल्यू क्या है भाई इसकी, d x by d theta. तो आप ये वैल्यू यहां पे देखें, d x by d theta यहाँ है, हमें चाहिए d theta by d x, यानी कि ये जो वैल्यू आई थी इसको पलट के आपने लिखना है। यहाँ यहाँ कुछ भी नहीं तो इसके अपॉन में वन है ना, तो यहाँ पलट के लिखूंगा तो one upon three minus three a cos square theta into sine theta, ऐसे लिख दें भाई, क्लियर। अब क्या होगा, माइनस माइनस हो गया प्लस, ठीक है। और ये अगर हम बात कर लें इसकी कोस स्क्वायर की, इसको आप क्या लिख देंगे, d square y upon d x square की अगर हम बात कर लें तो कोस स्क्वायर है यहाँ, है ना, इसको ऊपर लेके जाएं, अगर आप इसको क्या कर लें, ऊपर लेके जाएं तो क्या हो जाएगा भाई, सीकेंट स्क्वायर यहाँ पे ऑलरेडी है, सीकेंट स्क्वायर थीटा अपॉन में थ्री ए यहाँ ऑलरेडी है और साइन थीटा यहाँ है। इसको अगर आप ऊपर लेके जाएं तो कोस साइन को तो आप लिख सकते हैं कोसिकेंट थीटा, और इसको क्या लिख देंगे, secant square theta. One upon में कोस स्क्वायर थीटा क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर थीटा, और यहाँ क्या है भाई अपना साइन थीटा, ठीक है। थ्री ए ये क्या हो जाएगा, थ्री ए साइन। अब देखिए भाई यहां पे क्या बन गया, सीकेंट की स्क्वायर, सीकेंट की स्क्वायर, सीकेंट की पावर चार थीटा बन गया। नीचे क्या है, three a sine theta, d square y upon d x square. यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ये आप नोट कर लेंगे। थर्ड पार्ट देखेंगे, x is equal to a cos theta plus theta sine theta है और y is equal to a sine theta minus theta cos theta है। तो हमने क्या निकालना है, d square y upon d x square. देखिए भाई, यहाँ पैरामीटर का काम कौन कर रहा है, थीटा कर रहा है, तो इसको थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate करेंगे, इसको भी फिर पहले d y by d x find out करेंगे, उसके बाद करेंगे सेकंड derivative. तो देखते हैं, इसको differentiate कर लेते हैं हम, differentiate with respect to theta करो भाई, तो ये क्या बनेगा, dx by d theta is equal to a cos theta का differentiation क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा प्लस, यहां पे देखें तो थीटा साइन थीटा है तो u into v product rule लगाना पड़ेगा अभी इसमें, तो ये ब्रैकेट थोड़ी बड़ी बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ये छोटी यूज कर लें, ये as it is sine theta का differentiation कोस थीटा प्लस अब की बार sine theta as it is और थीटा का differentiation थीटा के रिस्पेक्ट में हो रहा है तो क्या होगा, वन इंटू वन। अब ये ब्रैकेट कर दे बंद, ठीक है। <clears throat> यहां पे देखें तो क्या बन गया भाई, ये ए जो है इसको आप बाहर ही रख लें, ए यहां देखें तो क्या बन जाएगा, minus sine theta plus theta cos theta और ये प्लस साइन थीटा। यहां अगर देखें तो ये साइन थीटा माइनस का प्लस का कैंसिल, ये आ गया अपना यहां पे ए थीटा कोस थीटा आ गया भाई, dx by d theta की वैल्यू आ गई। अब हम फाइंड आउट करें ये y की वैल्यू क्या है अपने पास, a into sine theta minus theta cos theta है, ठीक है। इसको differentiate कर ले थीटा के रिस्पेक्ट में तो क्या बनेगा, differentiate with respect to theta करो भाई, तो dy by d theta is equal to a sine theta का differentiation क्या होगा, कोस थीटा और माइनस, तो इसमें भी ब्रैकेट बड़ी बना लें, ये छोटी में लिख लेते हैं, u इंटू we यहां भी लगेगा भाई, है ना, प्रोडक्ट रूल, तो माइनस है तो ब्रैकेट जरूर लगा लें, जरूर जरूर लगाएं। अब यहां अगर बात करें तो theta as it is cos theta का minus sine theta into minus sine theta, differentiation हो गया, प्लस अब की बार cos theta as it is और थीटा का differentiation क्या आएगा, वन, ये बड़ी ब्रैकेट बंद, यहां स्टार्ट की थी हमने, ये क्या बन जाएगा, a cos theta minus minus क्या हो जाएगा, प्लस थीटा साइन थीटा और प्लस माइनस क्या आएगा, minus cos theta, cos theta से कोस थीटा कैंसिल हो गया। क्लियर है भाई, समझ आ रहा है। अब आगे देखो, यहां पे क्या है, कोस थीटा से कोस थीटा कट गया, क्या बन गया, ए थीटा साइन थीटा।
अपनी value I d y by d theta की ये। अब हम इसके नीचे आप लिख लेंगे, यहाँ कर देते हैं, हमें चाहिए d y by d x. अब d y by d x कब आएगा, जब d y by d theta को डिवाइड करेंगे d x by d theta से, d x by d theta से is equal to d y by d theta कहाँ है भाई, ये है value a theta, a theta sine theta upon, ये लास्ट पार्ट देख रहे हैं हम क्वेश्चन थ्री, सिक्स का। अब यहाँ पे देखें d x by d theta की वैल्यू कहाँ है भाई, ये है ए थीटा कोस थीटा। अब ए थीटा से ए थीटा कट गया, ये क्या बना sine upon cos tan theta बन गया। अब हमें करना है d square y upon d x square find, तो ये कैसे निकलेगा, जब डी बाई डी एक्स को d y by d x को differentiate कर देंगे हम एक्स के रिस्पेक्ट में दोबारा, तो वैल्यू रखें भाई d by d x of d y by d x क्या है अपना टेन थीटा, तो ये नहीं देखना है कि ये थीटा है और यहाँ एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो जीरो हो जाएगा, नहीं, थीटा वेरिएबल है ये, है ना। तो क्या होगा भाई differentiation वही वाई की तरह, तो टेन का करेंगे पहले तो सीकेंट स्क्वायर थीटा, फिर थीटा का करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो d theta by d x लिखेंगे, है ना। क्लियर भाई, यहां से d square y upon d x square की वैल्यू आ जाएगी। वैल्यू रख दें अब आप किसकी, d theta by d x की। अब d theta by d x कहाँ है, ये है ना d x by d theta, तो ये जो लिखा है इसको उल्टा करके आपने लिख देना है। तो ये वैल्यू है ए थीटा कोस थीटा, यहां लिख दूं one upon a theta cos theta, ठीक है भाई। अब कोस थीटा को आप ऊपर ले जाओ तो ये क्या बन जाएगा सीकेंट थीटा, ये सीकेंट थीटा बनेगा, स्क्वायर यहाँ पे है secant cube theta upon a theta, यही क्या हो गया इसका आंसर हो गया भाई। ये है आपका थर्ड पार्ट, आप नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए भाई, अब देखिए क्या कहता है, d square y upon d x square हमने फाइंड आउट करना है कब, at theta is equal to pi by two पर फाइंड आउट करना है कि ये वैल्यू क्या आएगी, ठीक है। अब देखो पहले हम क्या करेंगे, d square y upon d x square find out करेंगे, उसके बाद ये तो थीटा, उसके बाद क्या करना है, थीटा की वैल्यू पाई बाई टू रख देनी है और फिर फाइंड आउट करेंगे। तो वही काम पुराना काम करना है, पहले तो इसको थीटा के रिस्पेक्ट में, इसको थीटा पैरामीट्रिक फॉर्म है, थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate करेंगे इसको भी और इसको भी। पहले dy by D x निकालेंगे, उसके बाद d square y upon d x square, फिर थीटा को पाई बाई टू हमने रखना है। देखिए भाई differentiate कर दें इसको with respect to theta, differentiate with respect to theta करो भाई, ये क्या बन जाएगा d x upon d theta is equal to, ये देखो अगर इसकी बात करूं तो अंदर <clears throat> देखो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं भाई, अगर आपको थोड़ा सा और हम सिंप्लीफाई करें तो अंदर मल्टीप्लाई कर लूं इसको, ये ए बनेगा माइनस ए कोस थीटा बनेगा, यहाँ बन गया। अब आप differentiate कर रहे हैं थीटा के रिस्पेक्ट में, तो ए का तो क्या हो जाएगा थीटा के रिस्पेक्ट में जीरो, क्योंकि ए क्या है यहाँ कांस्टेंट है, वेरिएबल नहीं है भाई। और इसका क्या होगा माइनस ए, ये तो जीरो हो गया, ये माइनस ए का माइनस ए आएगा भाई, क्योंकि इनटू में है इसके, है ना, यहाँ थीटा वेरिएबल का काम कर रहा है तो आएगा माइनस ए। और कोस थीटा का differentiation क्या हो जाएगा इंटू माइनस साइन थीटा, तो ये क्या हो गया माइनस माइनस प्लस का ए साइन थीटा आ गया, ठीक है। अब हमने ये लेना है y इज इक्वल टू क्या है अपने पास a theta plus sine theta है, ठीक है। अब यहां पे आपको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, अगर आप करना भी चाहें तो कर लेंगे, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ये मैंने मल्टीप्लाई इसलिए किया क्योंकि ये कांस्टेंट दिख रहा था मुझे वन माइनस कोस थीटा, तो वन तो कांस्टेंट था ना, तो ए का इसका तो काम तमाम, ठीक है, इसलिए मैंने ये मल्टीप्लाई कर लिया। यहां ये दोनों वेरिएबल हैं तो दोनों का differentiation होना है और ए इसके इनटू में है सारे के तो आएगा, है ना। तो हम differentiate कर लें with respect to theta, differentiate with respect to theta करो भाई, dy upon d theta is equal to a theta का क्या हो जाएगा थीटा के रिस्पेक्ट में वन प्लस साइन थीटा का क्या होगा कोस थीटा। क्लियर भाई। अब हमने क्या करना है dy by d x find out करना है, तो कैसे होगा dy by d theta को हम डिवाइड कर दें dx by d theta से, वैल्यू रखें अब dy by d theta की क्या है अपने, ये है a one plus cos theta upon और dx by d theta की क्या है a sine theta, a sine theta, a से ए कट गया भाई, क्लियर। अब देखो यहां पे अपनी वैल्यू क्या आ गई dy by D x की अगर हम बात करें तो ये वैल्यू आई one plus cos theta upon sine theta. अगर हम इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं तो हम सिंप्लीफाई कर लें भाई। क्यों कर लें, क्योंकि अभी इसको दोबारा differentiate और करना है, है ना। तो हम इसको क्या कर लें और सोल्व करें, अगर हो रहा है तो वन प्लस कोस थीटा को क्या करेंगे two cos square theta by two लिख सकते हैं। साइन थीटा को क्या लिख दें two sine theta by two cos theta by two. ये जो मैं लिख रहा हूं ये स्टेप पता नहीं कितनी बार आ चुका है इस प्रकार का पीछे। अब यहां देखें टू से टू कट गया, कोस स्क्वायर स्क्वायर से ये एक कोस कट जाएगा, यहां क्या बचा कोस थीटा बाई टू और साइन थीटा बाई टू बना, तो ये बन गया कोट थीटा बाई टू। ये आ गया भाई अपना dy by D x. अब देखो अब छोटा सा बन गया ना, अब इसको दोबारा differentiate कर लेंगे, करो D square y upon d x square की अगर हम बात कर लें तो ये क्या होगा, d by d x of d y by d x, है ना। अब d y by d x की वैल्यू क्या आई अपनी, अपनी आई cot theta by two, cot theta by two. तो यहां भी वही बात है, थीटा वेरिएबल है, ऐसा ना समझें कि इसके रिस्पेक्ट में कैसे होगा ये differentiate, ये तो जीरो ही हो जाना है, ये वेरिएबल है थीटा, तो होगा इसका कोट का क्या होगा, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर थीटा, और थीटा का काम इसके लिए थीटा बाई टू कर रहा है तो ये तो साथ लिखा जाएगा। अब थीटा बाई टू का करें differentiation एक्स के रिस्पेक्ट में, तो थीटा बाई टू का differentiation करेंगे तो ये वन बाई टू तो लगा दे भाई साइड में, और थीटा का differentiation क्या हो जाएगा, d theta by d x, d theta by d x, clear. अब वैल्यू रख दें, minus cosecant square theta by two into one by two है, ये वन बाई टू आगे लिख लेता हूं, एक ही बात है, ठीक है। ये इससे मल्टीप्लाई मत कर देना एंगल में, हम बार बार बताते हैं। D theta by d x की वैल्यू देनी है तो d x by d theta हम निकाल चुके, देखो ये रहा। अब ये है वैल्यू, इसके नीचे कुछ भी नहीं तो वन है ना, यहां d theta by d x चाहिए तो पलट के लिख देंगे, ये वन अपॉन, यहां पे लिखे one upon a sine theta लिख दें। अब यहां देखेंगे भाई d square y upon d x square जो है वो क्या आ गया अपना, ये आ गया अपना, ठीक है। हमने देखो अगर हम चाहें एक बात का ध्यान दें, यहाँ यहाँ थीटा बाई टू है और यहाँ खाली साइन थीटा है, अगर इस साइन थीटा को ऊपर लेके जाएंगे तो कोसिकेंट थीटा बनेगा, थीटा बाई टू नहीं कि आप इसको क्यूब लिख दें, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। तो इसको अगर आप लिखें तो साइन थीटा को अगर और स्टेप बढ़ाएं यहां से तो आप लिख सकते हैं two sine theta by two cos theta by two, ठीक है। फिर साइन थीटा बाई टू को ऊपर ले जाएंगे तो कोसिकेंट की क्यूब बन जाएगा भाई, जो अपना ये बनेगा ना साइन थीटा बाई टू, उसको ऊपर लेके जाएंगे तो कोसिकेंट थीटा बाई टू बनेगा, वो क्या बन जाएगा, कोसिकेंट की क्यूब थीटा बाई टू बनेगा, तो थोड़ा सा लंबा बन जाएगा। जब हमें पता है कि निकालना क्या है, हमने वैल्यू चाहिए बस थीटा पाई बाई टू पे, तो आप यहीं से भी निकाल सकते हैं। अगर आप आगे बढ़ा के करना चाहें तो आगे जाके वैल्यू रख दें, और यहां रखना चाहें तो यहां रख लें, जहां आपको उचित लगे वहां रख लेंगे। तो theta is equal to pi by two पे हमने बताना है, तो ये वैल्यू रख देता हूं भाई, minus one by two cosecant square theta, theta है पाई बाई टू, तो ये पाई बाई टू यहाँ पे है और पाई बाई टू ये तो पाई बाई फोर बन जाएगा भाई ये, और इन टू में वन बाई ए, ए है ना, इस ए को मैं यहां लिख देता हूं one by sine theta, one by क्या है साइन थीटा, तो साइन थीटा को हम लिख सकते हैं क्या, one by sine pi by two, theta की जगह क्या वैल्यू दे दी मैंने पाई बाई टू, ठीक है। अब यहां अगर हम बात करें तो minus one by two a कोसिकेंट पाई बाई फोर की बात करें तो साइन पाई बाई फोर क्या होता है, वन बाई रूट टू। तो कोसिकेंट और साइन एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, तो वन बाई रूट टू का उल्टा क्या हो जाएगा, रूट टू। तो रूट टू का क्या कर देंगे आप, स्क्वायर। और यहाँ क्या है, one by sine pi by two, pi by two का मतलब 90 डिग्री पे, और साइन 90 डिग्री पे क्या होता है, वन। अब रूट ये अगर हम बात करें तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का ये रूट टू और रूट टू, टू बनेगा पूरा, अपॉन में नीचे टू ए चल रहा है, टू से टू कट गया, ये क्या आ गया माइनस वन बाई ए। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। इसके बाद आप ये नोट कर लेंगे, ये था आपका फर्स्ट पार्ट। अब इसका सेकंड पार्ट देखें भाई, हमने x is equal to two cos theta minus cos two theta और y is equal to two sine theta minus sine two theta, ये है अपने पास पैरामीट्रिक फॉर्म। यहाँ पे थीटा कर रहा है पैरामीटर का काम, हमने फाइंड आउट करना है d square y upon d x square कब, at theta is equal to pi by two पर। तो देखें हम इसको थीटा के रिस्पेक्ट में differentiate कर लेते हैं, differentiate with respect to theta करो भाई, तो क्या बन जाएगा d x by d theta is equal to two cos theta का क्या होगा minus sine theta minus cos two theta का माइनस साइन टू थीटा होगा, तो वो माइनस इसको क्या कर देगा प्लस, तो साइन टू थीटा और टू थीटा का और करना है तो इनटू में टू लिखेंगे, इनटू में टू, क्लियर। अब इसको मैं लिख देता हूं minus two sine theta plus two sine two theta, ये आ गया यहां से d x by d theta की वैल्यू। अब देखें y क्या है अपने पास, y है अपने पास two sine theta minus sine two theta है। इसको आप differentiate करें विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो क्या बनेगा d y by d theta is equal to two sine theta का differentiation क्या होता है cos theta minus sine two theta का cos two theta into two आएगा, टू थीटा का टू और आएगा भाई, क्लियर। ये आ गया अपना d y by d theta. तो हम पहले तो निकालेंगे, ये निकालने के लिए d square y upon d x square, पहले तो d y by d x find out करेंगे। तो d y by d x जो है वो कैसे आएगा, जब हम d y by d theta को डिवाइड कर देंगे d x by d theta से, ठीक है। अब d y by d theta की वैल्यू क्या है भाई, ये है two cos theta minus two cos two theta, इसके अपॉन में क्या है भाई d x by d theta की वैल्यू लिखनी है, वो ये है। तो <clears throat> इसको पहले लिख ले, इसको बाद में लिख ले, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता आगे पीछे, है ना। तो टू साइन टू थीटा और माइनस टू साइन थीटा लिख लिया हमने वैल्यू। अब यहाँ पे देखो तो ये जो टू है वो कॉमन आ जाएगा भाई ऊपर से, आप क्या कर लेंगे टू को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ बच गया cos theta minus cos two theta अपॉन यहां भी टू कॉमन ले लें तो यहां sine two theta minus sine theta. Clear, इस टू से ये टू कैंसिल हो गया। अब देखें यहां पे हमने करना क्या है, हमें ये चल रहा है अपना dy by D x है भाई। जब हम इसको दोबारा differentiate करें उससे पहले जितना छोटा हो सकता है उतना हम छोटा कर लेंगे। तो यहां ध्यान से देखें तो cos c minus cos d का फॉर्मूला लग रहा है और यहां sine c minus sine d का फॉर्मूला लग रहा है। ये लगाने से क्या फायदा होगा, देखो ये जो फॉर्मूला होता है वो <clears throat> cos c minus cos d का क्या होता है पहले तो ये जाने, वो आप नोट कर लेंगे। ये चार फॉर्मूले हैं, हम प्लस वन में भी पढ़ के आए हैं। Cos c minus cos d का फॉर्मूला क्या होता है, दोनों साइन के आते हैं भाई इसमें, two sine c plus d by two और sine d minus c by two. यहां ध्यान दें भाई, ये डी माइनस सी लिखा है मैंने, ठीक है। अगर इसको दूसरा अगर फॉर्मूले की बात करें तो और आप ये भी बोल सकते हो minus two sine c plus d by two और sine c minus d by two. अब इसमें क्या फर्क कर दिया मैंने, ये माइनस कॉमन ले लिया इसमें से, तो वो minus sine of minus theta minus sine theta होता है, तो ऐसा लिख सकते हैं इसको, चाहे तो आप ये फॉर्मूला यूज करें चाहे ये करें इसके लिए, ठीक है। अब एक फॉर्मूला इसमें sine c minus sine d का भी लगना है तो ये भी लिख देता हूं, sine c minus sine d का फॉर्मूला क्या होता है भाई, two cos c plus d by two और sine c minus d by two. Clear है, इनको नोट कर लेना है दोनों फॉर्मूला को। अब इससे देखो क्या हुआ, अब हम <clears throat> यहां पे देखें तो अगर हम ये फॉर्मूले लगाते हैं तो फॉर्मूले ये दोनों देखो किसमें है, इनटू में है ना, ये सब किसमें है, इनटू में है, तो कुछ तो कटेगा भाई, कटेगा, अपना काम इजी बनेगा सेकंड differentiation करने के लिए। तो हम यहाँ फॉर्मूला लगाएं, यहाँ पे फॉर्मूला लगाएं cos c minus cos d का, तो क्या बन जाएगा cos c minus cos d, two sine two sine c plus d by two. तो सी का काम यहाँ थीटा कर रहा है और डी का काम टू थीटा कर रहा है, तो थीटा प्लस टू थीटा कितना हो गया, थ्री थीटा बाई टू। और आगे क्या है, sine d minus c by two, तो साइन डी माइनस सी, तो टू थीटा में से थीटा सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थीटा ही बचेगा बाई टू अपॉन, यहां देखें तो sine c minus sine d का फॉर्मूला अब यहां लगाएं ये वाला, तो two cos c plus d by two तो बढ़ जाएगा three theta by two, two theta theta जुड़ेगा, और सी माइनस डी मतलब टू थीटा में से थीटा जाएगा तो साइन क्या बचेगा, थीटा बाई टू। क्लियर। अब टू से टू कट गया, साइन थीटा बाई टू से साइन थीटा बाई टू कट गया, तो हो गया अपना फायदा। यहां पे देखें तो अब मैं यहां लिख देता हूं, आप इसके बाद ये नोट कर लेंगे। dy by D x की अगर हम बात कर लें तो क्या आ गया अपना, sine three theta by two और cos three theta by two, angle same है तो ये टेन बन जाएगा। साइन अपॉन कोस क्या होता है, टेन। अगर एंगल सेम नहीं होगा तो नहीं बनेगा भाई। थ्री थीटा बाई टू इसमें है, इसमें भी, तो ये tan three theta by two बन गया। अब इसको कर देते हैं दोबारा differentiate, तो d square y upon d x square is equal to क्या होता है, इसको हम लिख सकते हैं d by d x of किसका, d y by d x का। जो आपका d y by d x आ गया है उसको दोबारा से differentiate करना है हमने। तो यहाँ पे d by d x of d y by d x क्या है, tan three theta by two है भाई, क्या है, tan three theta by two. अब जब इसको differentiate करेंगे तो हमने बार बार बता रहे हैं हम आपको, ये थीटा वेरिएबल का काम कर रहा है, ऐसा नहीं है कांस्टेंट है कि एक्स के रिस्पेक्ट में इसका जीरो हो जाएगा। तो जैसे हमने y का किया है उसी प्रकार y का x के रिस्पेक्ट में करते थे ना, उसी प्रकार हमने ये सोचना है। तो क्या होगा, पहले tan का करें तो tan का क्या हो जाएगा, सीकेंट स्क्वायर थीटा, थीटा का काम ये पूरा कर रहा है इसके लिए, तो थ्री थीटा बाई टू लिखें। फिर थ्री थीटा बाई टू का करें तो थ्री थीटा बाई टू का करेंगे, थ्री बाई टू को साइड में लगा ले, फिर थीटा का करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो क्या लिखा जाएगा, d theta by d x, जैसे हम y का लिखते थे, ठीक है। अब यहां अगर हम बात कर लें तो secant square three theta by two, ये थ्री बाई टू जो है इसको मैं आगे लिख लेता हूं यहां की बजाय, ठीक है, इसको इस एंगल में मल्टीप्लाई मत कर देना भाई, ठीक है। यहां है d theta by d x, तो d theta by d x की वैल्यू यहां पे ध्यान दें, d x by d theta की वैल्यू ये अपने पास, ये जो वैल्यू है ये अपनी वैल्यू जो आ गई है, इसको इसके नीचे कुछ भी नहीं तो वन है ना पूरे के अपॉन में। अब यहां मुझे उल्टा दिख रहा है d theta by d x, तो इसको भी उल्टा करके लिख दें, वन अपॉन, यहां मैं लिख देता हूं वन अपॉन, इसको पहले लिख लेता हूं two sine theta sine two theta minus two sine theta, लिख लिया हमने ऐसे, ठीक है। अब क्या कर लें भाई, <clears throat> देखो हम इस टू को कॉमन ले लें, इस टू को हम कॉमन ले लें, थ्री बाई टू, ये टू कॉमन ले रहा हूं मैं यहां से, तो secant square three theta by two into one upon, ये टू कॉमन ले लिया, यहां क्या बच गया, sine two theta minus sine theta बच गया। <clears throat> ये जो टू दिख रहा है ये इससे मल्टीप्लाई होके क्या बन जाएगा, दो दूनी चार, ये जो दो इस दो से मल्टीप्लाई होके बन जाएगा चार। क्लियर भाई। अब यहां पे देखो हमें जो है ये चल रहा है d square y upon d x square. अगर आप चाहें इसको और ज्यादा लंबा नहीं करना चाहते तो आप हमें d square y upon d x square theta is equal to pi by two पे निकालना है, तो at theta is equal to pi by two पे तो जहां भी थीटा दिख रहा है वहां पाई बाई टू रख देंगे और आप यहां से अपना आंसर फाइंड आउट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो यहां रख सकते हैं और, और ये करें कि इसको और थोड़ा सोल्व करेंगे, यहां पे sine C minus sine D का फॉर्मूला लगा दें उसके बाद में रखेंगे तो बाद में रख लेंगे, एक ही बात है। देखो मैं यहीं रख देता हूं, हम ज्यादा लंबा नहीं करेंगे। D square y upon d x square at theta is equal to pi by two पे बात कर रहे हैं भाई, तो is equal to three by four secant square, और ये क्या बन जाएगा, पाई बाई टू करेंगे तो थ्री पाई बाई फोर बन जाएगा। इनटू में यहां पे बात करें तो one upon c sine of, one upon sine of two theta, two theta, जब टू और थीटा करेंगे, थीटा क्या है pi by two, two into pi by two, तो टू से टू कट जाएगा, यानी कि साइन पाई बनेगा, माइनस साइन थीटा यानी कि sine pi by two, sine pi by two. अब इनकी वैल्यूज हमने रख देनी है और इसको सोल्व कर लेना है। तो यहां पे देखें, मैं इसको सोल्व करवा देता हूं भाई, यहां यहां कर देते हैं हम इसको, ठीक है। आप इसके बाद यहां से नोट कर लेंगे। ये क्या है, d square y upon d x square at theta is equal to pi by two पे हम फाइंड आउट कर रहे हैं, इज इक्वल टू। अब देखो इसकी बात करें थ्री पाई बाई फोर की, तो इसको मैं pi minus pi by four लिख सकता हूं भाई। देखो ये थ्री बाई फोर और इसको मैं लिख देता हूं secant square pi minus pi by four, ऐसा लिख सकते हैं ना। देखो हम इसको अगर सिंप्लीफाई करें तो फोर एलसीएम आएगा तो four pi minus pi, three pi by four ही बन जाएगा। इसको मैंने एक दूसरे तरीके रूप में लिख दिया थ्री पाई बाई फोर को ये, ठीक है। इससे क्या फायदा होगा, सीकेंट ऑफ पाई है तो सीकेंट का सीकेंट रहेगा, दूसरे क्वाड्रेंट में है उसको चेक करेंगे, दूसरे में नेगेटिव होता है अपने को पता है, तो इसको आगे सोल्व करेंगे। अब ये देखें, इसकी अगर हम बात करें तो इनटू इनटू में one upon sine pi, sine pi की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, साइन एन पाई पे क्या होता है जीरो माइनस, और ये साइन पाई बाई टू पे वैल्यू कितनी होगी वन, तो यहां से क्या आ गया अपना माइनस वन आ गया, कि कितना आ गया ये माइनस वन, तो ये क्या बन जाएगा, ये माइनस वन जो है इसके इंटू में ही है तो है, तो ये माइनस थ्री बाई फोर लिख सकते हैं भाई। और यहां अगर हम बात करें तो इंटू में secant square pi minus pi by four है, तो pi minus pi by four है तो ये आएगा secant square pi by four, ठीक है। अगर पाई है तो सीकेंट का सीकेंट ही रहेगा और एंगल आ जाएगा अपना पाई बाई फोर। अब यहां देखें तो दूसरे क्वाड्रेंट में तो ये गया था, दूसरे क्वाड्रेंट में तो ये गया था, तो दूसरे क्वाड्रेंट में तो सीकेंट नेगेटिव होता है, फिर आप बोलेंगे नेगेटिव नहीं लगा है। एक बात ध्यान दें आप, इस पे स्क्वायर लग रहा है, क्या लग रहा है इस पे स्क्वायर, तो जो वो नेगेटिव लगा था भाई minus of secant pi by four और इसका होल स्क्वायर है ये, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना।
तो स्क्वायर है तो ये स्क्वायर इस पे भी है और इस पे भी है, तो इस पे स्क्वायर होगा यानी कि ये माइनस वन है एक, है ना, इसका स्क्वायर होगा तो प्लस हो जाएगा। अगर इवन पावर है, आप ये बात समझ लें कि अगर इवन पावर है और उस पे अंदर माइनस में लिखा है तो आपका पॉजिटिव ही आएगा आंसर, और अगर यहाँ ओड होती, थ्री होती, फिर यहाँ माइनस जरूर आता, ठीक है। तो आप समझ गए हैं कि माइनस जो है वो कहाँ ये खत्म हो गया है, क्यों खत्म हो गया है, इस स्क्वायर की वजह से। अब हमने क्या करना है भाई, ये वैल्यू देखो, ये तो मैंने लिख लिया ना, ये माइनस वन बना था या माइनस वन, इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये मल्टीप्लाई में तो है, तो माइनस थ्री बाई फोर ये बना। अब ये minus three by four into secant pi by four की वैल्यू क्या होती है, कोस का उल्टा होता है सीकेंट, कोस की वैल्यू पाई बाई फोर पे वन बाई रूट टू होती है, वन बाई रूट टू, तो सीकेंट की उल्टी हो जाएगी यानी कि रूट टू बाई वन, तो रूट टू बाई वन यानी कि रूट टू का क्या कर दें, स्क्वायर। अब इसकी अगर हम बात कर लें तो ये क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे minus three by four into two बन जाएगा और दो दूनी चार, यानी कि कितना आ गया माइनस थ्री बाई टू। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। आपने ये नोट यहां तक करके ये नोट कर लेना है, ठीक है, यहाँ, और फिर मैंने ये लाइन लगा रखी है, ये नोट आप कर लेंगे। ये था आपका सेवंथ का सेकंड पार्ट। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ आई है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर बताएं। Thanks for watching my video.